Good morning everyone. दोस्तों, आज है अक्टूबर 13, 2023 और हम लोग करेंगे the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक यहाँ पे करेंगे। पहला जो टॉपिक करेंगे हम लोग करने वाले हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में। हर साल आता है और 2023 वाली रिपोर्ट भी अभी रिलीज हो चुकी है, तो इसके बारे में बात करेंगे। इंडिया की परफॉर्मेंस यहाँ पे कैसी रही है थोड़ा उसको भी हम लोग देखेंगे। इस तरह के टॉपिक खासकर आपकी Prelims के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। मेंस में आप इस तरह के टॉपिक से एग्जाम्पल्स जो है डेफिनेटली दे सकते हो, उसके काम आते हैं। उसके अलावा Reservation के लिए आज फिर से हम लोग टॉपिक करेंगे। ये टॉपिक हम लोग टैक्स सेक्शन से करने वाले हैं, जिसमें कास्ट सेंसस के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। इसको जरूर देखना है क्योंकि इसमें आपकी अच्छी खासी रिवीजन हो जाएगी। इसमें I don't think so ऐसा कुछ नया है जो आपको पहले नहीं पता होगा, लेकिन फिर भी रिवीजन के पर्पज से बहुत जरूरी है। मनी बिल भी रिवीजन के पर्पज से जरूरी है। ये न्यूज में क्यों है वो बात करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये केस गया हुआ है मनी बिल के बारे में, तो क्या वो पूरा मामला है उसके बारे में बात करेंगे। और फिर मनी बिल के बारे में थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं अपने पॉलिटी वाले सेक्शन से। HAMAS अटैक के बारे में आज का जो एडिटोरियल दिया गया है ये भी रिपीटेड सा ही है, इसमें कुछ खास नया नहीं है, लेकिन रिवीजन के पर्पज से इसको मैं बोलूंगा थोड़ा ठीक है। एक दो हो सकता है आपको कुछ नया डायमेंशन यहाँ पे पता चले, तो उसको हम लोग देखेंगे। लेकिन एक बार फ्रंट पेज पे देख लेते हैं क्या है। देखिए, India reiterates call for a sovereign Palestine state. Reiterate का मतलब क्या है? रीट्रेट का मतलब ये है कि हम लोग इस चीज को पहले से ही बोल रहे थे, अभी हम इस चीज को दोबारा से बोल रहे हैं। मतलब सोवरेन पैलेस्टाइन स्टेट इंडिया पहले भी as a part of our foreign policy sovereign Palestine state को हम लोग सपोर्ट करते थे, और इंडिया ने कहा है कि हम लोग इसको आज भी सपोर्ट करते हैं। हम लोग इजराइल को सपोर्ट कर रहे हैं, किस लिए? क्योंकि इजराइल के ऊपर एक HAMAS ने टेररिस्ट अटैक किया है, जिसमें इनोसेंट बच्चों तक को नहीं छोड़ा गया, जिसमें 80 साल 90 साल के बुजुर्गों को नहीं छोड़ा गया, जिसमें औरतों के साथ रेप किए गए और उनको मारा गया। हम लोग उस टेररिस्ट अटैक को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं बिल्कुल भी, इसीलिए हम लोग इजराइल के साथ खड़े हैं, जैसा कि मोदी जी ने ट्वीट करे भी कहा था। लेकिन as a part of our long standing policy, which is our part of our foreign policy, हम लोग सोवरेन पैलेस्टाइन स्टेट को भी सपोर्ट करते हैं। अब देखिए जरा, सोवरेन पैलेस्टाइन स्टेट को सपोर्ट करने का मतलब ये नहीं होता कि हम लोग इजराइल को सपोर्ट नहीं करते। यूनाइटेड नेशन ने के अंदर जब ये मामला गया था 1947 में, उस समय यूनाइटेड नेशन ने सॉल्यूशन निकाला था इस प्रॉब्लम का। उन्होंने एक बात बोली थी कि भैया हम लोग ना टू नेशन स्टेट की बात कर रहे थे। टू नेशन स्टेट का मतलब ये है कि एक ज्यू स्टेट होगा जहां पे ज्यूज रहेंगे, राइट, एक जो है अरब पैलेस्टाइन्स रहेंगे, दोनों की अलग अलग टेरिटरी डिवाइड की गई थी। हालांकि ये मैप अभी लेटेस्ट वाला है, I mean 1967 के बाद वाला मैप है ये। अगर उस समय का इनिशियल अगर मैप देखोगे तो उसमें ना आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा, कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। तो ये जो कुछ टेरिटरीज जो मैंने यहाँ पे दिखाई हैं वो पैलेस्टाइन को दी गई थी और बाकी जो टेरिटरी है वो यहाँ पे ज्यूज को दी गई थी। हालांकि उसके अंदर भी काफी इश्यूज थे, जितनी ज्यूज की वहां पे पॉपुलेशन थी उसके कंपैरिजन में काफी ज्यादा टेरिटरी उनको दी गई थी। लेकिन फिर भी चलो मान के चलिए मोटे मोटे तौर पे 1947-48 में एक टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट जहां पे आया था, तो जहां पे एक ज्यूज नेशन होगा और एक अरब पैलेस्टीनियन नेशन होगा। इसको एक्सेप्ट नहीं किया गया था बाय पैलेस्टीनियंस। इनका यह कहना था कि भैया क्योंकि ये लैंड हमारी है तो हम लोग किसी और को क्यों दें। हालांकि लैंड हमारी है, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है, क्योंकि जब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात आती है जिसमें हम लोग अब्राहमिकल रिलीजन्स की बात करते हैं, तो इब्राहिम, नोवा, आइजैक, अगर हम लोग पुरानी बातें करें तो पुरानी बात में this land was actually a land, it was called Israel, land of Israel. और फिर बाद में इसको डिवाइड किया गया, तो उसमें खैर ज्यादा हम लोग हिस्ट्री में नहीं जाएंगे। लेकिन फिर क्या हुआ, यहाँ से इसराइलीज को भगा दिया गया था, तो बहुत सारे लोग यूरोप, इजिप्ट वगैरह चले गए थे एंड ऑल that. तो वो घुमा फिरा के फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर ब्रिटेन ने सपोर्ट करना शुरू किया इजराइलीज को, तो लाखों की संख्या में इजराइलीज जो है यहाँ पे आए, ज्यूज लोग मतलब यूरोप वगैरह से आए। फिर 1940s में ये सब हुआ। तो इंडिया तब से लेके अभी तक हम लोग इसी चीज को सपोर्ट करते हैं कि ज्यूज के लिए अलग जगह होनी चाहिए और अरब पैलेस्टीनियंस के अलग होना चाहिए। जैसे इंडिया में भी you know very well उसी समय पे टू स्टेट हमारा यहाँ पे पार्टीशन हुआ है ना, एक जो है कंट्री जो है मुस्लिम्स के लिए हुआ, दूसरी कंट्री जो है हमारी जो इंडिया है वो सेकुलर कंट्री है, ये सब के लिए है। तो हम लोग तो इसको ही सपोर्ट करते हैं। लेकिन इंडिया इलीगल रूप से जो ऑक्यूपेशन किया गया है वेस्ट बैंक के अंदर, उसको सपोर्ट नहीं करता। इवन अमेरिका भी उसको सपोर्ट नहीं करता है। यूनाइटेड नेशंस में कई बार उस इलीगल ऑक्यूपेशन या फिर इलीगल सेटलमेंट के अगेंस्ट में रेजोल्यूशन आ चुका है, कोई भी उसको सपोर्ट नहीं करता। फिर भी जबरदस्ती जो है इजरायलीज यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करते रहते हैं। अच्छे अच्छे कॉलेज, यूनिवर्सिटीज, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स सब कुछ आपको देखने को मिलेगा वहां पे। डिस्काउंट में मिलता है। अगर आप इसराइल में रहते हो मान लो यहाँ पे, और यहाँ पे आपको ना आधे रेट में मिलेगी चीजें, सुविधाएं मिलती हैं। इवन अमेरिका, ब्रिटेन वगैरह से भी लोग यहाँ पे रहने के लिए आते हैं। अच्छी अच्छी रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स और वो सब यहाँ पे बना हुआ है। तो इंडिया का कहना है कि भाई हम लोग पहले भी एक सोवरेन पैलेस्टाइन स्टेट को सपोर्ट करते थे और आज भी हम उसको सपोर्ट कर रहे हैं। हमारी पॉलिसी के अंदर कोई भी चेंज नहीं हुआ है। ये एक हमारी लॉन्ग लास्टिंग डिमांड भी है और हमारी लॉन्ग लास्टिंग एक जो हमारा जो बेसिकली फॉरेन पॉलिसी है वो भी है, ठीक है। बट हम लोग डेफिनेटली HAMAS को यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। Israel prepares for the possible ground assault. अभी तक क्या हो रहा था, ज्यादातर जो मोस्टली केसेस में इजराइल गाजा के ऊपर जो है एयर स्ट्राइक कर रहे थे, लेकिन अभी वो ग्राउंड के ऊपर भी इन्वेजन कर सकते हैं। तो इजराइल ने तो साफ साफ बोल दिया है, जब तक HAMAS का आखिरी सोल्जर बचा हुआ है ना, तब तक ये फाइट चलेगा, HAMAS को बिल्कुल पूरी तरह से खत्म करेंगे। हालांकि जब अटैक्स वगैरह किए जाते हैं एक दूसरे की तरफ, खासकर इजराइल जब अटैक करता है गाजा की तरफ, तो ऑलरेडी जो है वो वार्निंग देता है कि जो भी सिविलियंस वगैरह हैं उस जगह को छोड़ के चले जाएं। लेकिन आप कितनी मर्जी कोशिश कर लीजिए, हमेशा ही ऐसा होगा, सिविलियंस की तो डेफिनेटली डेथ होती है। अभी अब यूक्रेन रशिया वाले में देख ले, वहां पे भी हो रही है, अफगानिस्तान में जब अमेरिका था वहां पे भी, वियतनाम वॉर के दौरान भी, इससे आप बच नहीं सकते, चाहे आप जितनी मर्जी दुनिया भर की बातें कर लें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली सिविलियन डेथ होती है। India ranks 111 out of 125 countries in the hunger index. तो रिपोर्ट आ चुकी है, हमारा रैंक कितना आया है भैया? 111। बहुत ही खराब परफॉर्मेंस है हमारी। इस खराब परफॉर्मेंस क्यों है ये तो इस रिपोर्ट के अंदर साफ साफ बताया गया है, लेकिन Indian Government इस रिपोर्ट को पूरी तरह से बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रही है। ऑफ कोर्स भैया हम क्यों करेंगे? तो सरकार का यह कहना है कि ये जो मेथडोलॉजी है, जिस मेथड से कैलकुलेट किया जाता है हंगर इंडेक्स, वही फ्रॉड है। क्यों है वो हम लोग आगे आर्टिकल में बात करेंगे डेफिनेटली, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं आज के पहले टॉपिक पे। पहला टॉपिक तो यही था, एक मिनट, फर्स्ट जो टॉपिक अपना है वो ये रहा, ये तो हम लोग कर चुके हैं ऑलरेडी, थोड़ा सा हमने बता दिया आपको। हाँ, तो 111, तो रिपोर्ट क्या कहती है? तो इंडिया का स्कोर है भैया कितना, 28.7, ये हमारा यहाँ पे स्कोर हुआ है। हमारे नेबरिंग कंट्रीज पाकिस्तान की भी रैंक हमसे अच्छी है 102, बांग्लादेश की तो बहुत ही बढ़िया है, नेपाल की भी बहुत अच्छी है, श्रीलंका की भी बहुत अच्छी है। तो अपने पड़ोसियों से तो हम लोग पीछे वैसे भी गए हैं। उसके ऊपर से अगर आप देखें तो रेट ऑफ अंडर नरिशमेंट है इन इंडिया, ये तो 16.6% पे पहुंच गया है। अंडर 5 मोर्टेलिटी is 3.5%, मतलब बच्चा जो है 5 साल से पहले उसकी डेथ हो जाती है, that is 3.1%, जो अपने आप में काफी ज्यादा हाई है। अगर हम लोग अनीमिया की बात करें वीमेन में, देखिए हमारे देश में ना, आप अपने घर से ही देख सकते हो, आप ना ब्लड टेस्ट करवाइए जाके, हार्डली आपको कोई ऐसी वीमेन मिलेगी जिसके अंदर ब्लड कंप्लीट होगा। ये तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में, महिलाओं के अंदर जो अनीमिया की समस्या है, ब्लड बहुत कम है, 58.1%, 15 साल से 24 साल खून की कमी है। चाइल्ड वेस्टिंग इंडिया में हाईएस्ट मानी गई है, which is 18.7%।
हालांकि अंडर नरिशमेंट उससे भी खतरनाक है, बट अंडर नरिशमेंट और चाइल्ड वेस्टिंग आप दोनों को रिलेट कर सकते हो, इन दोनों टर्म को आप रिलेट कर सकते हो। चाइल्ड वेस्टिंग का मतलब ये होता है कि जब बच्चा अपनी उम्र के हिसाब से उसका वेट नहीं बढ़ता है, राइट, तो उसको हम उसकी हाइट के हिसाब से बेसिकली उसका वेट नहीं बढ़ता है, उसको हम लोग चाइल्ड वेस्टिंग कहते हैं। इंडिया में हाईएस्ट है 18.7%। तो ये तो हो गई इस रिपोर्ट ने जो है क्या क्या कहा। अब सीधी सी बात है, सरकार तो ये बोलेगी कि ये मेथोडोलॉजी फ्रॉड है, इंडिया को टारगेट किया गया है, फलाना ढिमकाना। वो हर सरकार का ही खेल होता है, कोई इस सरकार के लिए स्पेशल नहीं है। तो सरकार इसको क्रिटिसाइज क्यों कर रही है, उसका भी रीजन हमें समझना पड़ेगा। देखिए, सरकार का कहना है कि इसके अंदर बहुत सारी एरर्स हैं, ठीक है, और इसके अंदर जो मेथोडोलॉजिकल जो है इश्यूज बहुत सारे हैं। क्यों हैं? सरकार का यह कहना है कि हंगर इंडेक्स को कैलकुलेट करने के लिए 4 इंडिकेटर यूज किए जाते हैं। कौन कौन से इंडिकेटर है दिखाता हूं आपको। देखिए, ये 4 इंडिकेटर होते हैं: under nourishment, child stunting, child wasting और चाइल्ड मोर्टेलिटी। 4 होते हैं, याद रखना है Prelims के लिए। सरकार का कहना है कि इन 4 में से जो तीन हैं वो क्या कर रहे हैं, वो बच्चों की हेल्थ उसको कैलकुलेट कर रहे हैं, जो कि एंटायर पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं करता है। ये है यहां पे बहुत बड़ी बात। ग्लोबल हंगर इंडेक्स क्या कहता है, पूरे इंडिया का ग्लोबल हंगर बता रहा है, लेकिन कैलकुलेट क्या कर रहा है, ओनली बच्चों की हेल्थ। अरे बच्चे पूरा देश पॉपुलेशन थोड़ी ना है। आप यहाँ पे देखिए क्या लिख रहा है वो, child stunting, child wasting, child mortality. तो 3 जो इंडिकेटर है वहां पे तो चिल्ड्रन वाले हैं, लेकिन ग्लोबल हंगर इंडेक्स क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि पूरे इंडिया, तो सबसे बड़ा फ्रॉड तो यही हो गया। आप पूरे पॉपुलेशन का हंगर नहीं निकाल रहे हो, आप सिर्फ बच्चों का हंगर निकाल रहे हो। तो ये तो एक रिपोर्ट की बात हो गई। दूसरी बात, जो चौथा इंडिकेटर है अंडर नरिशमेंट वाला, जो भी दिखाया आपको, ये एक ओपिनियन बेस्ड डेटा है, एक्चुअली डेटा नहीं है, ओपिनियन बेस्ड डेटा है। मतलब लोगों से सवाल पूछे गए, आप क्या समझते हो, अब लोग तो कुछ भी बोल सकते हैं, और वो भी सिर्फ और सिर्फ 3000 लोगों का डेटा है। इंडिया कितना बड़ा देश है, कितने लोग हैं यहाँ पे, कम से कम आप 5 लाख लोगों का डेटा तो लीजिए यार, तब तो कुछ बात बनेगी। यूरोपियन कंट्री में छोटे सैंपल चल जाते होंगे, इंडिया तो बहुत बड़ा कंट्री है। तो यहाँ पे इसीलिए इसको क्रिटिसाइज किया गया है कि 4 इंडिकेटर में से 3 इंडिकेटर सिर्फ बच्चों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, they do not represent the entire population of India. And the fourth indicator which was about the under nourishment, this is only based on the opinion and sample size is also very very less, this is only 3000. So that is why this is not a good indicator of how hunger works in India. तो एक तो सरकार का ये कहना है, ठीक है। हमारा जो पोषण ट्रैकर है, पहले मिड डे मील हुआ करता था, अभी वो जो है प्रधानमंत्री पोषण हो गया।
पोषण ट्रैकर भी लगातार हमारे देश में जो बच्चों की हेल्थ वगैरह होती है उसके डेटा को रिलीज करता है, और उसके हिसाब से इंडिया में this is under 7%, under Poshan tracker child wasting जो है इंडिया में 7% है। लेकिन ये डेटा क्या कह रहा है ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ये कह रहा है कि नहीं नहीं भैया वो 7% नहीं है, 18% है। अब किसके डेटा को मानेंगे? सरकार कह रही है 7.2%, हंगर इंडेक्स कह रहा है 18.7%, तो इसीलिए ये फ्रॉड है, ऐसा सरकार का कहना है। ठीक है, स्टंटिंग एंड वेस्टिंग, ये कोई इतनी आसान चीज नहीं है कि आपने बोल दिया कि आप स्टंटिंग हो या वेस्टिंग है, मतलब आपकी हाइट के हिसाब से आपका वेट नहीं बढ़ रहा है, आपकी उम्र के हिसाब से आपका वेट नहीं बढ़ रहा है। इनका कहना है कि ये कॉम्प्लेक्स इंटरेक्शन होती है जिसमें सैनिटेशन, जेनेटिक्स, एनवायरनमेंट, फूड वगैरह वो सब कुछ जो है वो इंक्लूड होता है। तो इसीलिए हम लोग जो है हंगर को एक सीधा सीधा फैक्टर नहीं मान सकते। यस, उसके अलावा चाइल्ड मोर्टेलिटी का इन्होंने यहाँ पे फैक्टर बताया। तो इनका कहना है कि चाइल्ड मोर्टेलिटी को आप पूरी तरह से हंगर के साथ रिलेट नहीं कर सकते हो। चाइल्ड मोर्टेलिटी और भी बहुत सारे तरीके से हो सकती है। इंडिया में बहुत सारे बच्चे जो है डेंगू से भी उनकी डेथ होती है, मलेरिया से डेथ हो जाती है, निमोनिया से डेथ हो जाती है, पीलिए से डेथ हो जाती है, और भी बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। तो सिर्फ हंगर से ही बच्चों की डेथ होगी ऐसा तो जरूरी नहीं है। तो child mortality is not a direct outcome of hunger because it's a very complex issue. तो ये जो है उन्होंने यहाँ पे कहा है, सरकार का बेसिकली ये पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे है। आप इसे अग्री डिसअग्री कर सकते हो, that's a different thing, लेकिन एग्जाम में अगर क्वेश्चन इस तरह से आता है तो डेफिनेटली कर सकते हैं। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो प्रिपेयर किया जाता है कि यूरोपियन एनजीओ है, ठीक है, Concern World Wide and the Welts Hunger Life, ठीक है, जर्मनी बेस्ड है, तो ये इसको कंडक्ट करवाता है, ठीक है। एनुअल रिपोर्ट इसकी आती है और इसकी जो भी रिपोर्ट आती है बेसिकली वो 5 साल के पीरियड पे आती है। मतलब ये समझ लिया अगर 2022 में अगर ग्लोबल हंगर इंडेक्स था तो उसके लिए 2017 से लेके 2022 तक का डेटा जो है कलेक्ट किया जाता है। अगर अभी 2023 में आया है तो इसके लिए 2018 से लेके 2023 का डेटा लिया गया है। तो ये 5 साल के डेटा के बेसिस पे होता है बेसिकली, ठीक है। बस इंडिया ने कौन कौन से इनिशिएटिव लिया भैया हंगर को दूर करने के लिए? Eat right India movement, Poshan Abhiyan जिसकी बात अभी हम लोगों ने किया था, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, फूड फोर्टिफिकेशन जिसमें हमारे फूड के अंदर जैसे राइस, मिल्क या सोल्ट वगैरह है उसके अंदर आयोडीन, जिंक, विटामिन वगैरह वो सब ऐड कर दिए जाते हैं। फूड फोर्टिफिकेशन में हम लोगों ने पहले काफी बात की है। उसके अलावा 2013 में नेशनल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स है, यस, मिशन इंद्रधनुष है जिसमें बच्चों को वैक्सीन लगाई जाती है, प्रेग्नेंट वुमेन वगैरह को वैक्सीन लगाई जाती हैं, वो सब रहता है। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, ये इंडिया में वैसे काफ़ी पुरानी है लेकिन इसके अंदर वैक्सीनेशन वगैरह भी होता है, हेल्थ चेकअप्स वगैरह होते हैं, फॉर्मल एजुकेशन वगैरह, स्कूल्स वगैरह के अंदर अवेयरनेस कैंपेन वगैरह भी चलाए जाते हैं। खासकर जो लैक्टेटिंग मदर्स होती हैं, प्रेग्नेंट वीमेन होती हैं, उनको टेक केयर किया जाता है। इवन कई सारे स्टेट्स में पैसा भी ट्रांसफर किया जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी कुछ पैसा ट्रांसफर करती है, तो वो सब इसके अंदर होता है। तो these are some of the initiatives जो सरकार ने लिए गए हैं। यस, आपको पता होना चाहिए Prelims के लिए भी और मेंस के लिए भी सीधे सीधे क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, लेकिन इतनी इन्फॉर्मेशन सफिशिएंट नहीं है ना आपके लिए। ये तो सिर्फ मैंने एक लाइन के अंदर एक्सप्लेन कर दिया। आपके पास इनके लिए सेपरेट नोट्स होने चाहिए under government schemes. Government schemes भी अलग अलग तरह की होती हैं, कुछ एम्प्लॉयमेंट के लिए होंगी, कुछ हंगर के लिए होंगी, कुछ वीमेन होंगी, कुछ ओल्ड एज होंगी, कुछ कास्ट बेस्ड होंगी, राइट, कुछ रीजन बेस्ड होंगी, ट्राइबल्स होंगी, फार्मर्स होंगी। बहुत सारी स्कीम्स सरकार निकालती है, तो आप उसको उसी तरह से कैटेगराइज करिए और अपने नोट्स बनाइए, तभी वो याद रहेंगे, अदरवाइज तो याद नहीं रहता ही नहीं है। चलिए जी, a case for the caste census in India. इस आर्टिकल में काफी डेटा दिया गया है, जिसमें से कुछ डेटा को आप याद कर सकते हो एग्जाम के लिए, क्योंकि आपको एग्जाम्पल वगैरह देने के काम आएगा, ठीक है। लेकिन इतना भी फैक्ट याद नहीं करना है कि भैया फैक्ट ही फैक्ट पर रट्टा मारते रहो, क्योंकि एग्जाम में जाके इतना याद भी नहीं आता है अनफॉर्चुनेटली, ठीक है। तो इसके अंदर जो है थोड़ा सा कास्ट सर्वे के वगैरह में ही थोड़ा डिटेलिंग दिया गया है। क्या क्या डिटेलिंग दिया गया थोड़ा हम लोग एक बार देख लेते हैं। हालांकि इस डेटा को मैं यहाँ से ज्यादा इंक्लूड नहीं करूंगा, क्योंकि इसको हम लोग सीधा आर्टिकल से पढ़ेंगे तो थोड़ा ज्यादा जो है मुझे लगता है कि एंगेजिंग रहेगा, ठीक है। देखिए, बिहार में कास्ट सर्वे किया गया, राइट। बिहार का कास्ट सर्वे क्या कहता है कि 63% of Bihar 30 crore population belong to extremely backward class, backward class, ठीक है, वहां से ये बिलोंग करती है, ओबीसीज और ईबीसीज। टोटल अगर हम लोग इसके अंदर एससी एसटी इंक्लूड कर ले तो वो 85-86% के आसपास पहुंचता है। इसीलिए पूरे देश में कास्ट बेस्ड सेंसस होना चाहिए, इसकी डिमांड बहुत जोर पकड़ रही है। लेकिन मोदी जी ने साफ साफ मना कर दिया है कि हम लोग नेशन वाइज कास्ट सर्वे नहीं करवाएंगे, ठीक है। अब इसके लिए थोड़ा सा हम लोग डेटा पे जाएं तो हमें साफ साफ पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि क्या है। वैसे आपको बताने की जरूरत नहीं है कि हमारे देश में क्लास और कास्ट दोनों को आप इक्वेट कर सकते हो, है ना। कास्ट मतलब ये समझ, क्लास मतलब समझ लीजिए जैसे एक हाई इनकम ग्रुप होता है, है ना, एकदम से इलीट जो क्लास होती है, एकदम अपर मिडिल क्लास। हालांकि एग्जैक्ट कैटेगराइजेशन इसका हम लोग नहीं कर सकते। एक अपर अपर मिडिल क्लास भी होती है, इलीट क्लास जिसको बोलते हैं ना, वो बड़े बड़े ऑफिसर्स और बिजनेसमैन सब आते हैं। एक फिर अपनी जो है मान लो नॉर्मल मिडिल क्लास हो गई, राइट, और एक जो है अपनी मान लीजिए जो है लोअर मिडिल क्लास हो गई, और एक जो है अपने पुअर, और पुअर में भी अलग अलग कैटेगरीज हम लोग कर सकते हैं। तो ये क्लास है, कास्ट नहीं है। लेकिन इंडिया में सिचुएशन ऐसी है कि हम लोग अनफॉर्चुनेटली कास्ट और क्लास दोनों को इक्वेट कर सकते हैं। अगर आप पुअर में जाएं तो मोस्टली आपको एससीज, एसटीज और सम ओबीसीज आपको देखने को मिलेंगे, यस, और इवन आप मुस्लिम्स में भी जो है वो कर सकते हैं। तो एससीज, एसटीज और मुस्लिम्स। अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो आपको ज्यादातर जो है मिडल में जो है आपको जनरल कैटेगरी से या फिर मिडल मतलब जो ओबीसीज में भी कुछ जो डोमिनेंट कास्ट होती हैं वो आपको ज्यादातर देखने को मिलेंगी। अगर आप बहुत ज्यादा इलीट में जाओगे, एकदम अपर मिडिल मिडिल क्लास में जाओगे, ज्यादातर आपको यहाँ पे जनरल कैटेगरीज से जो है देखने को मिलेंगे, वो सब में रहता है। कुछ कुछ क्रीमी ओबीसीज लेयर्स में से भी आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं, और बहुत ही रेयर आपको जो है यहाँ पे एससीज और एसटीज देखने को मिलेंगे। ये एक जनरल जनरल सा कैटेगराइजेशन होता है। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया में हम लोग कास्ट अगर किसी की पता चल जाती है तो जनरल जनरल लेवल पे आप उसकी क्लास का अंदाजा लगा सकते हो। हालांकि इसके अंदर एक्सेप्शंस हो सकती हैं डेफिनेटली, लेकिन एक्सेप्शंस बहुत ज्यादा ज्यादा नहीं है, कुछ ही एक्सेप्शन आपको देखने को मिलेंगी। तो इसीलिए इंडिया में जो है क्लास और कास्ट को इक्वेट किया गया है, ठीक है। और ये मैंने नहीं किया, ये सुप्रीम कोर्ट ने किया है और इवन मंडल कमीशन ने भी किया है। और इसीलिए इंडिया में कास्ट बेस्ड Reservation होता है। क्लास बेस्ड Reservation हमारे यहाँ पे अब शुरू हुआ जब हम लोगों ने 10% जो है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को कोटा दिया है। इससे पहले हम लोग कास्ट बेस्ड किया करते थे, क्योंकि क्लास कास्ट मतलब क्लास, ठीक है। थोड़ा सा अगर आप यहाँ पे अंदाजा लगाएं तो आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया इसका डेफिनेटली हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बात इमोशंस की नहीं है, यहाँ पे बात ओपिनियन की नहीं है, यहाँ पे बात फैक्ट्स की है, हार्ड फैक्ट्स क्या कह रहे हैं जिसको कोई नकार नहीं सकता, और ये तो गवर्नमेंट डेटा है, ठीक है। देखिए अगर लिटरेसी लेवल की बात करें, एसटीज के अंदर अराउंड 70% है, एससीज में 72%, ओबीसीज 76%, जनरल कैटेगरी 85.9%। आप 86 ही मान के चलिए। इसका मतलब क्या है कि जनरल कैटेगरी में एजुकेशन का लेवल काफी ज्यादा अच्छा है, वहां पे लोग एजुकेशन को लेके अवेयर हैं। अब सीधी सी बात है, जब एजुकेशन आएगी तो भाई जॉब्स भी आएंगी उसके साथ साथ, राइट। अब सेकेंडरी लेवल की देखें, सेकेंडरी लेवल पे जाएं और हायर लेवल पे जाएं, यहाँ पे भी परसेंटेज आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा। जैसे मान लो ग्रेजुएट की बात करें, 3.3% STs, 4.1% SCs, OBCs 5.9%, general category में 12.3%। अब फर्क देखिए कितना ज्यादा फर्क है, यहाँ पे सीधा 12.4% है। पोस्ट ग्रेजुएट में देखिए 0.7 STs, 0.9 SCs, OBCs 1.2%, general category में this is 3.4%। यहाँ पे भी आप जो है साफ साफ देख सकते हो।
और अगर आप 1990s के बाद का डेटा निकालोगे तो ये फर्क शायद थोड़ा आपको और नजर आएगा, लेकिन ये तो हम लोगों ने यहाँ पे जो है ओवरऑल डेटा निकाला है। और ये डेटा जो है क्या है, household social consumption on the education in India NSS 75th round जो है, इसके बेसिस पे हम लोगों ने डेटा निकाला है। NSO का डेटा है, नेशनल सैंपल ऑर्गेनाइजेशन का डेटा है, मिनिस्ट्री ऑफ जो है MO जो है SPI का डेटा है, गवर्नमेंट जो इंडिया ने जो है वो सैंपल सर्वे जो किया जाता है उसके द्वारा ही लिया गया है। तो डेटा ने सीधी सीधी पिक्चर क्लियर कर दी कहाँ पे क्या चीजें हो रही हैं। जॉब्स की बात करें तो वहां पे क्या है देखिए जरा, अगर जॉब्स की बात करें, रेगुलर वेजेस सैलरीड, मतलब जो फॉर्मल सेक्टर में एम्प्लॉयड है ये उनकी बात कर रहा है, जिनको सैलरी मिलती है। एसटीज में 12.3%, एससीज में 19.8%, ओबीसीज में 20% और जनरल कैटेगरी में 30.6%। यहाँ पे भी आप साफ साफ देख सकते हो। यहाँ पे हम लोग बिजनेस की बात नहीं कर रहे हैं, दुकानदारी की बात नहीं कर रहे हैं, सरकारी नौकरियों की बात कर रहे हैं, प्राइवेट नौकरियों की बात कर रहे हैं। जबकि इन तीनों क्लासेस को Reservation दिया गया है 50%, उसके बावजूद भी अगर आप देखें तो ये जनरल कैटेगरी में 30.6% है। ठीक है, कैजुअल लेबर की बात करें, ऑफ कोर्स SC ST के अंदर बहुत ज्यादा होगा, जनरल कैटेगरी के अंदर कैजुअल लेबर्स बहुत कम होती हैं। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की बात करें 58, 42, 59 एंड 58। तो सरकारी नौकरियां भी कहाँ हैं, प्राइवेट नौकरियां कहाँ हैं, वो भी यहाँ है। ये डेटा बता रहा हूं मैं, जो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे 2021-2022 का डेटा है, बिल्कुल लेटेस्ट डेटा है। चलिए, अब ये नौकरियां तो हैं मान लो, लेकिन ये भी कहाँ है वो भी तो देखने वाली बात है, है ना। अब ये जो 12.3 आपको परसेंट नजर आ रही है नौकरियां, ये कौन से ग्रुप में है वो भी तो इंपॉर्टेंट है ना, ग्रुप ए बी सी। अब यहाँ पे देखिए जरा, ग्रुप ए मतलब जो सबसे इलीट नौकरी होती है, IAS IPS और बड़ी बड़ी इलीट नौकरियां होती हैं, group A 64% general category, ST is only 5.9, SC is only 13%, OBC 16.6%। Group B में चले जाइए, ग्रुप बी में भी ये परसेंटेज आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। यस, ग्रुप सी में आप चले जाइए, मतलब नौकरियों की अगर बात करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी का परसेंटेज ज्यादा नजर आता है। जबकि मंडल कमीशन की अगर जो 1980 से मंडल कमीशन हुआ था, अगर उसकी बात करें तो मंडल कमीशन का यह कहना है कि हमारे देश में अराउंड 52% जो है वो ओबीसी पॉपुलेशन है, 52% ओबीसी पॉपुलेशन है। और अगर हम लोग ओबीसी के साथ साथ एससी और एसटी को भी कंसिडर करें तो ये लगभग हमारा 82% के आसपास जाता है, ऐसा मंडल कमीशन ने कहा। ओबीसी को Reservation कितना मिलता है? 27%।
पॉपुलेशन कितनी बताई गई? 52%। अब 52% पॉपुलेशन है, 27 Reservation दिया जाता है, ऐसा क्यों? इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है इंदिरा साहनी जजमेंट, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों को आपस में बैलेंस करना है। तो 52% की जो लक्ष्मण रेखा है उसको फिक्स कर दिया गया था। अब भैया इसके अंदर ही Reservation ले लीजिए, इससे बाहर तो मत जाइए। लेकिन अब ऐसा भी नहीं है, सरकार ने इसको भी ब्रीच कर दिया है। बहुत सालों तक ये ब्रीच नहीं हुआ था, सिर्फ तमिलनाडु के अंदर इसको ब्रीच किया गया था। लेकिन जो 10% हम लोगों ने इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को दिया है उसमें हम लोगों ने इसको ब्रीच कर दिया। तो ये जो नया कास्ट सर्वे बिहार में हुआ है, तो क्या इससे ये 50% ब्रीच होगा? Maybe yes, maybe no. अभी इसमें सुप्रीम कोर्ट का काफी ज्यादा रोल होने वाला है। लेकिन पूरे देश में तो कास्ट सर्वे नहीं है। अब वो इसके बाद एक बात वही है कि भैया जितनी कास्ट की परसेंटेज होगी क्या उसी के बेसिस पे हमें Reservation दिया जाना चाहिए? इसके लिए जो है बहुत सारे जो है यहाँ पे व्यू पॉइंट नजर आते हैं। तो फिर से वही जो है इशू खड़ा हो गया है, क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी, जिसमें बहुत सारे सर्वे ऐसे होते हैं जो ये कहते हैं कि क्वालिटी से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप वीकर सेक्शन को अगर आप Reservation देते हो on the basis of their caste, इससे क्वालिटी के ऊपर कुछ फर्क पड़ता है, ऐसा कोई हमारे पास ओपिनियन हो सकते हैं, लेकिन कोई ऐसी प्रॉपर स्टडी नहीं हुई है जो ये बताती है कि कास्ट बेस्ड Reservation देने से क्वालिटी पे बहुत फर्क पड़ता है गवर्नेंस की। इवन जो थोड़ी बहुत स्टडी हुई है वो ये कहते हैं कि इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता, मतलब फर्क पड़ता ही नहीं है कि अगर आप कास्ट बेस्ड Reservation देते हो तो क्वालिटी से फर्क पड़ेगा, ऐसा कुछ है नहीं। ओपिनियन अलग अलग हो सकते थे कि इसको तो हम लोग किसी से सोचने से रोक नहीं सकते, हम तो डेटा की और फैक्ट्स की और प्रूफ की बात करते हैं। तो अभी इसके ऊपर दोबारा से डेफिनेटली डिबेट होगा और जब होगा तो तब इसके बारे में देखेंगे। तो छोटे छोटे तौर पे जो है मैंने आपको इसकी सारी कहानी लगभग बता दी है, आप इसको पढ़ोगे तो वही कहानी आपको भी समझ में आएगी, वही Mandal commission, caste based and all that, वो सारी चीजें इसके अंदर मेंशन की गई हैं। ठीक है जी, देखिए फैक्ट्स वगैरह बहुत दिए हुए हैं जो हम लोगों ने ऊपर बात किया है फैक्ट्स का। When did the caste survey begin? 1881 के अंदर ब्रिटिशर्स ने जब कास्ट शुरू किया था सेंसस, तब से कास्ट को इंक्लूड करना शुरू किया था। लास्ट टाइम 1931 के अंदर लास्ट टाइम जो है वो कास्ट इंक्लूड की गई थी। SC ST की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो आज भी इंक्लूड होती हैं, OBC की बात कर रहे हैं। तो यानी कि 1931 के बाद अब तक हमें देश में पता नहीं है कितनी OBC population है। तो मंडल कमीशन जब आया था, इन्होंने जो OBC की पॉपुलेशन परसेंटेज काउंट किया था वो भी 1931 के सेंसस के बेसिस पे ही किया था, जो इन्होंने निकाली थी 52%।
Reservation कितना मिल रहा है? 27%। ठीक है, तो 50 आर्टिकल 15(4) के तहत वो Reservation दी जाती है। मंडल कमीशन ने जो है इसको रिकमेंड किया था और उस Reservation के दो सबसे बड़े आधार थे, बेसिस थे, सोशल बैकवर्डनेस और एजुकेशनल बैकवर्डनेस। इकोनॉमिकल बैकवर्डनेस नहीं है भैया। Reservation कोई गरीबी हटाओ अभियान नहीं है। Reservation दिया जाता है जो समाज में जो तबका पीछे छूट गया है, जिसके साथ हिस्टोरिकल डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, आज भी होता है, उनको मुख्य धारा में लेके आना, उनको पुश करना, उनको सोशल जस्टिस प्रोवाइड करवाना, ये काम होता है Reservation का। गरीबों को अमीर बनाना Reservation का काम बिल्कुल नहीं होता है। मैं तो शुरुआती थॉट तो यही थी। अभी आजकल लोग ऐसा मानते हैं कि गरीबी के बेसिस पे दिया जाए, लेकिन that was never the intention, that was never the basis for providing reservation on the basis of caste. ठीक है, बस थोड़ा सा आइडिया आपको ये होना चाहिए। अब जो है अगर हम लोग आज के एडिटोरियल को देखें, हालांकि इसमें कुछ खास मुझे दमदार चीज लगी नहीं, लेकिन थोड़ा सा वैसे मैंने मैप से आपको बता ही दिया है जो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर हम लोग देखें यहाँ पे जरा, ये है इधर गाजा स्ट्रिप। गाजा स्ट्रिप के अंदर जो है HAMAS वो डोमिनेट करता है। ठीक है, HAMAS के बेसिकली यहाँ पे दो यूनिट हैं, एक HAMAS की पॉलिटिकल यूनिट है और एक HAMAS की जो है वो मिलिट्री यूनिट है। HAMAS की जो मिलिट्री यूनिट है जिसने अभी ऊपर अटैक किया है गाजा से, है ना, इसराइल के ऊपर, इसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया गया है। वहीं वेस्ट बैंक के अंदर जो पॉलिटिकल यूनिट है उसे कहते हैं PLO। ठीक है, इसे PLO कहते हैं। 1960s में इसको जो है बनाया गया था, 60s और 70s में काफी पॉपुलर रही। और PLO मतलब यासर अराफात, आपने नाम सुना होगा, ये लीडर थे, उनके द्वारा ये बनाई गई थी पार्टी। आज भी वेस्ट बैंक के अंदर ये लोग ही जो है रूल कर रहे हैं। ठीक है, HAMAS यहाँ पे चला गया। हालांकि शुरुआत में PLO यहाँ पे गाजा में और यहाँ दोनों जगह ही रूल किया करते थे, लेकिन PLO is little bit kind of secular. ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा हार्ड लाइन नहीं है, बहुत हार्ड लाइन नहीं है, बहुत ज्यादा ऑर्थोडॉक्स नहीं है। हालांकि रिलीजन के बेसिस पे है ये सब चीजें, बट फिर भी उतने हार्ड लाइन नहीं है। तो इधर से HAMAS का ये कहना था कि यार आप लोग तो नरम हो, आप लोग इसराइल से थोड़ा सा ना स्ट्रिक्टली बिहेव करिए। तो वो नहीं किया, तो बाद में उसी वजह से HAMAS और PLO के रास्ते अलग अलग हो गए। अभी जो है PLO यहाँ पे रूल कर रहा है, HAMAS यहाँ पे कर रहा है। HAMAS को इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है, PLO को इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया जाता है। हालांकि जो यहाँ पे इलीगल सेटलमेंट्स वगैरह होती हैं इसराइल की, PLO उसको अपोज करता है, लेकिन फिर भी PLO थोड़ा सा इलेक्शंस वगैरह के अंदर बिलीव करता है एज कंपेयर टू HAMAS. तो HAMAS ने जो है वो अभी अटैक किया है गाजा से इधर करके। अब आर्टिकल ये कहता है कि हालांकि इस आर्टिकल ने सरेआम HAMAS के एक्शन को जो है क्रिटिसाइज नहीं किया है, जो कि किया जाना चाहिए था। और देखिए सबके अपने अपने व्यूज होते हैं। अब सवाल ये है, अगर हम लोग अगर हम प्रिंसिपल्स के बारे में बात करें, प्रिंसिपल ये कहता है कि किसी एंड को अचीव करने के लिए जो आपका रास्ता होता है, जो मीन्स होते हैं, वो भी मोरल होने चाहिए, एथिकल होने चाहिए। ठीक है, एक तो यहाँ पे ये बात है, गांधी जी ने भी ऐसा कहा था, भैया मीन्स को अचीव करने के लिए रास्ता भी सही होना चाहिए। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि दो नेगेटिव एक पॉजिटिव नहीं बना सकते जब हम लोग पॉलिटिक्स की या फिर सोशल अपनी लाइफ के बारे में बात करते हैं कि तुमने गलती करी तो मुझे भी, आपको अधिकार नहीं मिल जाता है गलती करने का, क्योंकि फिर एक दूसरे के ऊपर उंगलियां खड़ी होनी शुरू हो जाती हैं। अब ये कहना कि इतने सालों से इजराइल जबरदस्ती वहां पे लीगल ऑक्यूपेशन कर रहा था, राइट, लोगों को मार भी रहा था, तो ये लाइसेंस दे देता है HAMAS को छोटे बच्चों को, औरतों को मारने का, ये तो सही नहीं है कि एक नेगेटिव दूसरे नेगेटिव को हम लोग जस्टिफाई नहीं कर सकते। तो वही जस्टिफिकेशन बेसिकली यहाँ पे बहुत सारे लोगों के द्वारा दी जा रही है कि इसराइल भी तो इतने सालों से कर रहा था। अरे भैया, इजराइल इतने सालों से कर रहा था तो आप प्रॉपर तरीके से वॉर करिए ना। वॉर मतलब होता है army to army, force to force, soldier to soldier, वो करिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। तो जब आप इनोसेंट्स को मारते हो, औरतों को मारते हो, इनोसेंट सिविलियंस को मारते हो, रेप करते हो, गला काटते हो, that is not a war, that's a genocide, right. दोनों में फर्क है। इटली का जो एक्शन है, जो इसराइल का जो एक्शन होता है जिसमें इनोसेंट्स को मारा जाता है, उसे भी पूरी तरह से क्रिटिसाइज किया जाता है इंटरनेशनल कम्युनिटीज के द्वारा भी, और HAMAS कर रहे हैं तो इसको भी क्रिटिसाइज किया जाना चाहिए उसी इंटेंसिटी के साथ। लेकिन सबका पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे अलग अलग हो सकता है, बट हमारी जो वैल्यूज हैं, हमारे जो प्रिंसिपल्स हैं, डेमोक्रेटिक वैल्यूज है, ह्यूमन, जो हमारे ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, उसी लिए जो है Indian Government HAMAS के एक्शन को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करता है। हम पीएलओ को सपोर्ट करते हैं, शुरू से करते हैं, आज भी करते हैं, फ्यूचर में भी करेंगे, ये हमारी एस्टेब्लिश्ड फॉरेन पॉलिसी है। But Indian government does not support Hamas at all, right. पहले भी नहीं करते थे, अभी भी नहीं करते हैं एज अ नेशन। तो इसके अंदर वही कुछ कुछ बताया गया कि इफेक्ट होता है पैलेस्टाइन कॉज, ठीक है, HAMAS ने जो अटैक किया है वो गलत किया है या सही किया है? भैया गलत ही किया है, सही नहीं किया है। अगर आप डायरेक्ट दूसरा अटैक करते तो जस्टिफाइड था, बच्चों को मारना is not justified at all. तो नेतन्याहू गवर्नमेंट जो इवन अमेरिका ने भी कभी सपोर्ट नहीं किया इलीगल सेटलमेंट्स को, कभी नहीं किया, इवन क्रिटिसाइज भी किया है। हालांकि वो डिफेंस के पर्पज से सपोर्ट करता है इसराइल को America, but America never supported illegal occupation in the West Bank, ठीक है। तो इनका ये कहना है कि जो चीजें हो रही थी इसराइल में, इलीगल सेटलमेंट हो रही थी, लोगों को उनके घर से बाहर निकाला जा रहा था, तो वो एक डेस्परेट होके HAMAS ने ये सब किया है।
रीजन क्या है? अब ऐसा नहीं है कि HAMAS नहीं है क्या, पीएलओ भी पहले किया करता था। ओस्लो अकॉर्ड के बाद पीएलओ ने वो सब करना बंद कर दिया। ओस्लो अकॉर्ड से पहले पीएलओ भी इस तरह के अटैक किया करता था। वाई? पर्पस था इंटेंशन, पर्पस था अटेंशन, कि ग्लोबली दुनिया को यह बताना है कि यहां पे क्या हो रहा है। देखिए आजकल तो फिर भी सोशल मीडिया बहुत पावरफुल है, पहले तो नहीं हुआ करता था। तो जो वेस्टर्न मीडिया दिखाया करता था दुनिया का लोग देख के मान लिया करते थे। तो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे ये दिखाना कि भैया यहाँ पे क्या हो रहा है, तो इस तरह के अटैक्स किए जाते थे। कुछ लोग इनको टेररिस्ट अटैक बोलते हैं, कुछ लोग इसको टेररिस्ट अटैक नहीं बोलते हैं, कुछ लोग इसको फ्रीडम स्ट्रगल भी बोल रहे हैं। तो हो सकता है किसी का फ्रीडम स्ट्रगल दूसरे के लिए टेररिस्ट अटेम्प्ट हो सकता है। तो ये पीएलओ के बारे में मैंने थोड़ी बात बताई है। पीएलओ अंडर यासिर अराफात। अब पीएलओ में और HAMAS में क्या फर्क है? Basically PLO was something like a secular thing, right? Secular battle करते थे, इलेक्शन वगैरह लड़ते थे, कभी कभार थोड़ा बहुत इधर उधर डिफेंस फोर्सेस के साथ भिड़ जाया करते थे। तो they had a different thing. HAMAS is totally based on the religion. Hamas use Islam as a political weapon. PLO की जो फाइट थी that was more for like a nation state, nationalistic Palestine की बात कर रहे थे, इस्लामिस्ट पैलेस्टाइन की बात नहीं करते था पीएलओ, आज भी नहीं करता है। HAMAS कंप्लीटली उसने इस्लाम को पॉलिटिकल वेपन के तौर पे यूज करके एज ए रिलीजियस जो फंडामेंटलिज्म है उसको प्रमोट किया है। यही दोनों में फर्क है। जब आप एक रिलीजन को एज अ पॉलिटिकल टूल के बारे में देखने लगते हो तो दिक्कत हो जाती है। इसमें ना दिक्कत नॉन मुस्लिम डिस्कोर्स को लेके भी है, मतलब मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो इस्लाम को एज अ पॉलिटिकल टूल के रूप में को यूज करने के जो है उसको सपोर्ट नहीं करते हैं। ऐसे लोगों को नॉन मुस्लिम डिक्लेयर कर दिया जाता है लार्जर कम्युनिटी के द्वारा। ये भी समस्या है। जैसे ईरान एक मुस्लिम कंट्री है, ईरान में सरकार के खिलाफ लगातार प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हर जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं for the more freedom to women. लेकिन जो लोग वहां पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको कहा जा रहा है कि अरे ये तो मुस्लिम ही नहीं है। तो मुस्लिम्स को पहली बात तो इस एज पर this article एक ही पिक्चर के अंदर दिखाना is not a good idea, ठीक है। सभी के सभी इस्लाम को as a political tool use करने के फेवर में नहीं है, लेकिन कुछ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया जाता है, जैसे HAMAS का यहाँ पे जो करंट एग्जांपल इन्होंने दिया है, that is why इसको इतना ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। पीएलओ उतना ज्यादा नहीं करता है, ठीक है।
तो ये पर्सपेक्टिव की ही बात है जो ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया है। तो ज्यूइश, ऐसी तरह से ज्यूइश फैनेटिक्स भी हैं इसराइल के अंदर भी, अलग अलग तरह के ज्यूज आपको देखने को मिलेंगे। मोस्टली ज्यूज आपको 70-80% जो है वो सेकुलर देखने को मिलेंगे, बाकी 20% 30% जो ज्यूज हैं इसराइल के अंदर वो भी काफी रिजिड और फंडामेंटलिस्ट हैं, ठीक है। वो भी इलीगल जो ऑक्यूपेशन की बात है वो ज्यादातर यही 20% करते हैं। और जो नेतन्याहू हैं वहां के इसराइल के जो मतलब हेड हैं, वो काफी ज्यादा ऑर्थोडॉक्स जो है कम्युनिटी से बिलोंग भी करते हैं और उनको सपोर्ट भी करते हैं, इसलिए जो है इश्यूज ये काफी ज्यादा यहाँ पे होते हैं। तो ये कुल मिला के जो इन्होंने यहाँ पे बात की है। तो HAMAS का ये जो ब्लंडर है भाई, अब ये क्या रंग लाएगा ये तो अभी देखने वाली बात है। इंटरनेशनल कम्युनिटीज में क्या क्या बातें होंगी, कौन सपोर्ट करेगा, अपोज करेगा, मिडिल ईस्ट के अंदर हलचल होगी, हो भी रही है, उन सबको लेके जो है आर्टिकल बताया गया है that Hamas and its supporters are beyond belief, ठीक है। तो इनका यह कहना है कि we need to be bit secular, हमें पॉलिटिक्स और रिलीजन को बहुत ज्यादा मिक्स नहीं करना चाहिए, ठीक है। बस इसके साथ इन्होंने छोड़ दिया है, बाकी इतना ही था। ओपिनियन बेस्ड थोड़ा ज्यादा नजर आया, फैक्ट वाइट इसमें तो काफी कम थे। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल हैं, आप ये भी पढ़ सकते हो। Thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।